Hello friends, welcome to wise Gyan. आज से हमने motor vehicle act 1988 को स्टार्ट किया है। पहले इसके बारे में Overview देखते हैं। Motor vehicle एक्ट जो 1988 है वो 1939 जो motor vehicle एक्ट है उसको रिप्लेस करके आया। क्यों रिप्लेस किया गया? क्योंकि जो इंडिया में बहुत सारे न्यूअर टाइप के व्हीकल्स इंट्रोड्यूस हो गए थे, कॉमर्शियल और पर्सनल व्हीकल्स देश में तेज़ी से बढ़ रहे थे। ओके, और जो भी विक्टिम्स थे रोड एक्सीडेंट में उसे पर्याप्त कंपनसेशन मिल सके, इसके लिए ये सब चीज़ें motor vehicle act 1988 आया। रोड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स पर ध्यान दिया गया इस एक्ट में। जो हेजार्डस या जो खतरनाक केमिकल्स के जो ट्रांसपोर्टेशन करते थे उस पर रूल्स बनाए गए। जो भी ट्रैफिक ऑफेंडर्स थे, जो दोषी थे ट्रैफिक को उल्लंघन करते, तो इसमें कैसे इफेक्टिव वे से ट्रैक किया जाए, ये सब चीज़ें हुआ। इसमें भी बहुत सारे अमेंडमेंट हुए, जैसे 1994 में अमेंडमेंट हुए, तो 98 में जो रूल्स बने थे, जो एक्ट बने थे, उसमें रिव्यू के बारे में बहुत सारे सजेशंस आए दूसरे स्टेट से, तो इसमें अमेंडमेंट किया गया था। जो भी सजेशंस आए उसमें अमेंडमेंट हुआ। फिर 2000 में भी अमेंडमेंट हुआ पॉल्यूशन एंड रोड सेफ्टी को देखते हुए। फिर 2001 में भी अमेंडमेंट हुआ। इसमें सीएनजी में जो बहुत ज़्यादा ट्रिमेंडसली सीएनजी व्हीकल्स हैं रोड पर आने लगे और परमिट विदाउट परमिट, तो इस पर रूल्स बने 2001 में। फिर जो लास्ट अमेंडमेंट जो हम लोग ने हम लोग देखे हैं 2019 में, इसमें मेनली मोटर व्हीकल्स के लाइसेंस और परमिट में अमेंडमेंट हुए और जो पेनल्टीज हैं और violation of these provisions means जो भी रूल्स हैं उसके अगर वायलेशन पे क्या मतलब पेनल्टीज लगेगी, इसमें अमेंडमेंट हुआ। इसमें जैसे अगर कोई व्हीकल्स को ड्राइव करता है अल्कोहल पीकर, तो उसे 2000 से बढ़ाकर 10,000 फाइन कर दिया गया। जो motor vehicle act 1988 है, इसमें टोटल 14 चैप्टर है। इसे हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे। आज हम लोग chapter-1 को डिस्कस करेंगे। उससे पहले
आप लोग pdf और डिस्कशन के लिए Telegram ज्वाइन करें और आप लोग हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
chapter-1 PRELIMINARY, इसमें हम लोग जो Section 1 है उसमें बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या बात कही गई। तो इसमें जो, जो motor vehicle एक्ट है वो motor vehicle एक्ट का नाम है, जो, जो एक्ट है उसका नाम है द motor vehicle act 1988। अगर कोई आपको बोलता है कि द motor vehicle act 1988, तो इस एक्ट के बारे में बात कर रहा है। अगर एक्ट 1939 है तो 1939 के बारे में बात कर रहा है। ये बातें यहाँ पे कही गई। और ये जो एक्सटेंस है होल ऑफ इंडिया, ये जो सारे इंडिया में लागू होंगे, पूरे इंडिया में लागू होंगे। और ये 1 जुलाई 1989 से ये पूरे इंडिया में लागू होंगे। ये बातें यहाँ पे कही गई।
Section 2 डेफिनीशंस, इसमें डेफिनीशंस हैं बहुत सारे चीज़ों की, जैसे एरिया है तो एरिया को क्या हमें, अगर, अगर कहीं पे एरिया लिखा हुआ है, कहीं पे Articulated vehicles लिखा हुआ है, तो इसका क्या मतलब होगा इस एक्ट में। तो जैसे हम पढ़ते हैं सबसेक्शन 1, सेक्शन 2 के सबसेक्शन 1 एरिया क्या कहता है, तो इसमें जो एरिया है मीन्स किस फील्ड में, किसी फील्ड में स्टेट गवर्नमेंट एक्ट में कुछ रूल्स बना सकता है, ओके, या कुछ भी अमेंडमेंट कर सकता है, ये एम्पावर किया गया है स्टेट गवर्नमेंट को। यहाँ पर एरिया का मतलब ये है, ओके। जो सेकेंड हमारा है articulated vehicles, means a motor vehicle to which a semi trailer is attached. तो पहले तो हम सेमी ट्रेलर समझते हैं। सेमी ट्रेलर वो होता है जिसमें फ्रंट एक्सल नहीं होता है। जैसे यहाँ पे ये देखिए फ्रंट ये एक्सल है, लेकिन यहाँ पे फ्रंट में कोई एक्सल नहीं है, कोई व्हील्स नहीं है। इसमें एक्सल में व्हील्स लगे हुए हैं, दो एक्सल है यहाँ पे। ये इस तरह के एक्सल को टैंडम एक्सल कहते हैं, जिसका डिस्टेंस 1.8 मीटर से कम होता है अगर दो एक्सल के बीच में, तो वो टैंडम एक्सल होता है, ओके। तो यहाँ पे जो बात कही गई कि सेमी ट्रेलर अगर अटैच्ड है तो उस तरह के व्हीकल्स को Articulated vehicles कहते हैं। जैसे ये Articulated vehicles, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये जो ये ब्लू से जो लिखा ये है, ये पूरे एक इंजन है जिसका अलग, और ये जो ट्रेलर है इसमें एक ही एक्सल लगे, इसमें फ्रंट में कोई भी एक्सल नहीं है, इसलिए ये सेमी ट्रेलर हुआ। और सेमी ट्रेलर अटैच्ड है एक व्हीकल से, तो इस तरह के जो व्हीकल्स हुए वो Articulated vehicles कहलाते हैं, ओके।
Axle weight, जो नेक्स्ट हमारा Axle weight, इसमें जो बात कही गई है कि एक्सल का वेट कितना होगा। अगर जैसे मान लेते हैं कि कोई व्हीकल्स है, ये मान लेते हैं ये व्हीकल्स है, तो इस व्हीकल्स में जैसे टोटल वेट है और डिवाइडेड बाय टोटल जो एक्सल है, ये होता है Axle weight, ओके। मीन्स अगर इसमें जैसे देखिए इसमें कितने एक्सल है, 1 2 3 4 5, तो टोटल वेट जितना है इसका डिवाइडेड बाई 5 कर देंगे तो Axle weight निकल जाएगा, ओके। लेकिन इस केस में क्या होता है ना कि ये टैंडम एक्सल है, अगर टैंडम एक्सल है, अगर किसी एक्सल के डिस्टेंस, एक्सल का डिस्टेंस 1.8 मीटर से कम है तो वो टैंडम एक्सल कहलाता है। अगर वो टैंडम एक्सल है तो उस केस में Axle weight चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसे एक ही एक ही मानेंगे, तो इसमें जो होगा axle weight total weight divided by tandem axle. तो टैंडम एक्सल कितने हैं, 1 2 और ये तो एक एक्सल ए ये हुए, तो ये टोटल 3 से यहाँ पे डिवाइड होंगे। इस तरह से यहाँ पे कैलकुलेट किए जाते हैं Axle weight.
इसको हम लोग पढ़ेंगे जब Axle weight, जितने भी कितने डिस्टेंस होते हैं, क्या वेट है, ये सब चीज़ें मेंशन है, अमेंडमेंट भी हो चुके हैं इसमें, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा है Registered Axle weight, ये सब सेक्शन 36 में मेंशन था, मैंने Axle weight यहाँ पे कवर किया, इसलिए मैंने यहाँ पे ही Registered Axle weight को भी सोचा डिस्कस कर लेता हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे लिखा है। तो जो Registered Axle weight होता है, जो मैक्सिमम कैपेसिटी होता है किसी व्हीकल का कि कितना लोड कैरिंग कर सकता है, लोड कैपेसिटी कितना है, तो ये रजिस्टर्ड होता है, ये मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा डिसाइड किया जाता है कि ये कितना Axle weight होगा इसका, वो कैलकुलेट करके इसे मेंशन करते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट जो हमारा है 4 Certificate of registration, इसमें क्या है कि जो chapter 4 में हमें मेंशन है Certificate of registration के बारे में कि chapter 4 के जो प्रावधान है, प्रोविजंस हैं और के अनुसार जो भी motor vehicle के विधिवत पंजीकृत होता है वो चीज़ें हमें वहाँ पे पढ़ना है chapter 4 में। हम यहाँ पे मैंने एक पिक्चर भी अटैच किया है, आप देख सकते हैं ये Certificate of registration है, ये, ये इस तरह से Certificate of registration मिलता है। जैसे यहाँ पे लिखा रहता है, उसके नेम रहते हैं, जो ओनर होते हैं व्हीकल्स के वो उसके नाम होते हैं, कहाँ से वो बिलोंग करता है, वो सब चीज़ें रहती है। व्हीकल का क्लास कैसे, जैसे यहाँ पे Invalid carriage है तो Invalid carriage यहाँ पे मेंशन है। अगर एल एम बी मतलब जिस तरह के व्हीकल के क्लास होंगे वो यहाँ पे लिखे रहेंगे। Chassis number, engine number, registration number, registration का डेट कब है, कब फिटनेस वैलिड रहेगा, ये सब चीज़ें मेंशन रहते हैं। और जो Certificate of registration है वो फॉर्म नंबर 23 एस को से अप्लाई करने पे मिलता है, तो ये यहाँ पे ये भी चीज़ें मेंशन है। ओके, कौन इशू किया, डीटीओ भागलपुर, ये इशू जो आरटीओ है, डीटीओ है, ये इसने इशू किया है, तो इसके बारे में भी जानकारी है इसमें। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है 5 कंडक्टर, इसमें कंडक्टर के ड्यूटीज, कंडक्टर्स का क्या काम है, कंडक्टर किसे कहते हैं, इसके बारे में कहा गया है। जो पर्सन जो फेयर कलेक्ट करते हैं, ओके, जो एंट्री और एग्जिट में पर्सन को, किसी पैसेंजर को रेगुलेट करते हैं कि यहाँ बैठना है, यहाँ ऐसे जाना है, इस तरह के जो काम करते हैं उसे कंडक्टर कहते हैं। जब हम लोग chapter 3 डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे कंडक्टर्स के ड्यूटीज के बारे में भी पढ़ेंगे। ओके, Conductor's licence, कंडक्टर के जो लाइसेंस होते हैं chapter 3 में ये मेंशन है कि उन्हें लेना पड़ता है, ये सब चीज़ें हम लोग वहाँ पर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा है Contract carriage. ओके, कोई व्हीकल अगर कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार हायर किया किसी ने तो व्हीकल को Contract carriage कहेंगे। ये कॉन्ट्रैक्ट क्या हो सकता है? ओके, On a time basis means कि इतने टाइम के लिए, जैसे आज पूरे दिन के लिए हम कॉन्ट्रैक्ट पे ले लेते हैं कि किसी गाड़ी को इस रूट में जाना, इस डिस्टेंस को ट्रैवल करना है, इस तरह के टाइम, या from one point to another means कि अगर कोई, अ, कॉन्ट्रैक्ट पे कहता है कि हाँ आप यहाँ से, आप पटना से दिल्ली आपको हमको छोड़ना है, तो ये इस तरह से जो कैरेज को चलाते हैं, इस तरह के कैरेज को Contract carriage कहते हैं। ओके, जैसे आप लोग यहाँ पे समझते हैं, जैसे रिजर्व करके जाते हैं, इस तरह के जो रिजर्व करना मीन्स Contract carriage, ये इस तरह का ये व्हीकल्स होते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा Invalid carriage. Invalid carriage के बारे में हम लोगों ने जब पीछे में पढ़ा था, यहाँ पे Invalid carriage जो व्हीकल के क्लास थे Invalid carriage थे, तो यहाँ पे हम लोग जानेंगे कि Invalid carriage क्या होता है। Invalid carriage मेनली जो पर्सन होते हैं, जो डिसेबल पर्सन होते हैं, विकलांग दिव्यांग लोग होते हैं, तो उनके लिए व्हीकल्स यूज किए जाते हैं। तो इनके लिए स्पेशल रजिस्ट्रेशन होता है, इन स्पेशल परमिशन लेना पड़ता है और वो लोग Invalid carriage का यूज करते हैं। ये इस तरह के, जैसे ये दिव्यांग है, इनके लिए स्पेशल यहाँ पे एक एक्स्ट्रा डिटेचेबल जो व्हील्स हैं लगे हुए हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो। इस तरह के जो व्हीकल्स हुए Invalid carriage होते हैं। तो आपको याद रखना होगा कि Invalid carriage किसके लिए होता है, जो फिजिकली डिफेक्टेड है, डिफेक्ट है या डिसेबिलिटीज है किसी में, उस पर्सन के लिए सोलेली मीन्स उसी के लिए यूज किया जाता है Invalid carriage, जो डिसेबल लोग हैं उसके लिए। Manufacturers के बारे में यहाँ पे बात कही गई है। जो नेक्स्ट है हमारा, इसको मैंने यहाँ पे डिस्कस इसलिए किया है कि मैंने यहाँ पे Dealer डिस्कस कर रहा था, तो मैंने सोचा इसे भी यहाँ पे होना चाहिए। पहले Manufacturer के बारे में समझते हैं। जो Manufacturers होते हैं, जो motor vehicle को मैन्युफैक्चर करते हैं उन्हें Manufacturers कहते हैं। और जो Dealer होते हैं, Dealer क्या होते हैं, जो motor vehicle को रिपेयर करते हैं, जो motor vehicle के बॉडी को जो, जो एक्स्ट्रा पार्ट्स होते हैं, चेसिस होते हैं, उसको रिपेयर करते हैं या बनाते हैं, उस वो उसे Dealer कहते हैं। या जो पर्सन हायर करते हैं या परचेज करते हैं motor vehicle को, तो उसे भी Dealer कहा जाता है। ओके, मीन्स कि जो बिजनेस करते हैं, जो बिजनेस करते हैं, अ, motor vehicle का, तो उसे भी Dealer कहते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है Driving licence. तो Driving licence में क्या बात कही गई है, जो भी हम chapter 2 में अभी हम लोग जब नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे chapter 2, तो वहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे कि Driving licence को कौन इशू करता है, कैसे इशू करते हैं, ये सब चीज़ें बात कही गई है। तो मैंने Driving licence को समझाने के लिए यहाँ पर एक पिक्चर को भी ऐड किया है कि क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे मेंशन होते हैं। तो यहाँ पे डीएल जो लाइसेंस नंबर होते हैं वो यहाँ पे मेंशन होते हैं। ये फॉर्म नंबर 7 को अप्लाई करके बनाया जाता है। ये जो Driving licence है फॉर्म 7, जब हम लोग chapter 2 पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। उसमें नेम होते हैं, एड्रेस होते हैं और उसके ब्लड ग्रुप होते हैं, डेट ऑफ बर्थ होते हैं। उसके बाद ये चीज़ें मेनली होते हैं कि जो टाइप्स ऑफ व्हीकल्स, किस प्रकार के व्हीकल्स के लिए Driving licence मिला है। तो यहाँ पे M C W G L M V N T means motorcycle with gear वाले ये चला सकते हैं, L M V light motor vehicle, N T मतलब नॉन ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट के लिए यूज नहीं कर सकते हैं इस तरह के जो, जो डी एल हैं उन वो। ओके, ये चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। नेक्स्ट जो हमारा है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशनल बस। तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बस में क्या बातें कही गई है कि जो भी कॉलेज होते हैं, स्कूल्स होते हैं, वो सोलेली मीन्स प्योरली इसी चीज़ के लिए स्कूल कॉलेज के लिए यूज करते हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ स्टूडेंट्स या स्टाफ हुए उसके, उसके लिए ही यूज करते हैं, तो वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बस कहलाएँगे। ऐसा नहीं कि कोई अगर कोई हायर कर लिया कुछ दे, देर के लिए और उससे स्टूडेंट को अप कहीं भी ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज कर रहे हैं तो वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बस नहीं कहलाएँगे। प्योरली अगर स्कूल कॉलेज के लिए सोलेली यूज होते हैं एकदम उसी चीज़ के लिए, तो उसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बस कहते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है फेयर। फेयर मतलब किराया, कितना किराया क्या लगेगा, क्या टिकट का फेयर रहेगा, ये सब चीज़ कॉन्ट्रैक्ट में कितना फेयर क्या है, ये सब चीज़ें यहाँ पे फेयर में ये बातें होगी। नेक्स्ट जो हमारा है गुड्स। गुड्स में क्या होगा, गुड्स इंक्लूड करता है लाइव स्टॉक, मीन्स इसमें जो है कि जो व्हीकल के यूज के लिए जो भी इक्विपमेंट है, जैसे कोई भी, अ, कोई भी व्हीकल्स के खोलने के लिए, जैसे व्हील्स को खोलने के लिए कुछ इक्विपमेंट्स है, या किसी पर्सन या उसके लगेज या पर्सनल चीज़ होते हैं, वो सब चीज़ों को छोड़कर जो भी गुड्स होते हैं, जो भी लाइव स्टॉक होते हैं, जो पशु होते हैं या कोई अनाज या सामान होते हैं, वो सब चीज़ों को गुड्स को गुड्स के रूप में डिफाइन किया गया है इस एक्ट में। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है 14 गुड्स कैरेज। तो जो गुड्स ढोने के लिए व्हीकल होते हैं उसे गुड्स कैरेज, कैरेज कहते हैं। जैसे गुड्स हम लोगों ने अब अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि गुड्स किसे कहते हैं, किसे कहा जाता है, जो लाइव स्टॉक है, जो पशु है, या जो हम लोगों ने अभी पढ़ा वो चीज़ें यहाँ पे ढोने के लिए। ये जैसे गुड्स कैरेज है, ये हुए, ये व्हीकल हुए, ये व्हीकल हुए, इसमें आप पैसेंजर्स को नहीं ढो सकते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है
15 gross vehicle weight. Gross vehicle weight के बारे में हम समझते हैं। जो व्हीकल होता है उसमें मैक्सिमम वेट जब व्हीकल पर फुल लोड हो, ओके, जैसे इसमें देखिए ये फिगर में पूरा व्हीकल प्लस उसमें जो वेट है मैक्सिमम वेट, जितना इसमें मैक्सिमम वेट कैरिंग कैपेसिटी है उतना वेट प्लस उसमें ऑयल, जो भी एसेसरीज है, जो भी पैसेंजर्स है, ड्राइवर्स है, ये सारे चीज़ों को लेकर जितने वेट आएंगे वो ग्रॉस व्हीकल वेट कहलाएंगे, ठीक है। अनलैडन वेट जो ये 48 है, इसे मैंने यहाँ पे इसलिए डिस्कस किया ताकि यहाँ पे मैंने जस्ट मैंने ग्रॉस व्हीकल वेट डिस्कस किया, तो यहाँ पे भी मैंने सोचा अनलैडन वेट को भी डिस्कस कर लिया जाए। तो अनलैडन वेट क्या होता है कि जो वेट होता है बॉडी का, कोई भी व्हीकल है उसके जो वेट हुए और उसमें जो weight of the vehicle means the vehicle weight of the vehicle with the heaviest such alternative part और बॉडी, मीन्स मान लेते हैं कि ये जो बॉडी है इसमें इसका वेट तो होगा ही, इस पे ना ही अटेंडेंट होना चाहिए ना ही ड्राइवर होना चाहिए, इसमें वो सब वेट इंक्लूड नहीं है, ओके। इसका वेट और इसके साथ अगर कोई अल्टरनेट कोई भी पार्ट्स लगे हुए हैं, मान लेते हैं कि ये पार्ट्स भी लग सकते हैं, ये भी पार्ट्स लग सकते हैं, इसमें जो हैवीएस्ट पार्ट जो लगेगा, ओके, हैवीएस्ट पार्ट लगाने के बाद जो वेट होगा इसका, उसको अनलैडन वेट कहते हैं, ठीक है। और इसमें फ्यूल भी ऐड नहीं रहता है, ओके, इसमें ना ही फ्यूल होता है, ना ही वेट ऑफ ड्राइवर होता है, ना अटेंडेंट होता है, कंडक्टर्स नहीं होते हैं, ये सब वेट को एक्सक्लूड कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है। और जो पार्ट्स हैं, जो एक्स्ट्रा अल्टरनेटिव पार्ट लगते हैं, उसमें से सबसे हैवीएस्ट पार्ट है उसको ऐड करके जो वेट होते हैं उसको अनलैडन वेट कहते हैं। जैसे मान लेते हैं ये सबसे हैवीएस्ट पार्ट है तो ये इसमें फिट होगा, तो ये दोनों का वेट को सम कर देंगे तो इसे अनलैडन वेट कहेंगे। नेक्स्ट जो हमारा है हैवी गुड्स व्हीकल, ओके, तो हैवी गुड्स व्हीकल में है कि अगर 12,000 किलोग्राम मीन्स 12 टन अगर किसी व्हीकल का ग्रॉस व्हीकल वेट अगर 12 टन से ऊपर चला जाता है तो वो हैवी गुड्स व्हीकल में आता है। और ट्रैक्टर या रोड रोलर के केस में अगर उसका अनलैडन वेट 12 टन से टन होता है या उससे 12 टन से ऊपर जाता है तो वो हैवी गुड्स व्हीकल कहलाएगा, okay. Heavy passenger motor vehicle कौन कहलाएंगे? जो भी पब्लिक सर्विस व्हीकल है या प्राइवेट सर्विस व्हीकल है या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशनल बस है, ओमनी बस है, उसका अगर ग्रॉस व्हीकल वेट 12 टन से ऊपर एक्सीड करता है, ऊपर जाता है, तो वो हैवी पैसेंजर motor vehicle होंगे, ओके। या कोई मोटर कार है तो उसका अनलैडन वेट 12 टन से ऊपर जाता है तो वो हैवी पैसेंजर motor vehicle कहलाएंगे, ओके।
नेक्स्ट जो हमारा है light motor vehicle. Light motor vehicle कौन हो गए? ऐसा ट्रांसपोर्ट व्हीकल या ओमनी बस उसका जिसका ग्रॉस व्हीकल वेट 7.5 टन, पचहत्तर सौ के जी मतलब 7.5 टन से नीचे रहेगा, नॉट एक्सीड 7.5 टन, तो वो लाइट motor vehicle कहलाएगा। या मोटर कार या ट्रैक्टर या रोड रोलर, ओके, जिसका अनलैडन वेट 7.5 टन से नीचे रहे तो लाइट motor vehicle कहलाएगा। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है 23 मीडियम गुड्स व्हीकल। इसमें जो बात कही गई कि जो लाइट motor vehicle और हैवी गुड्स व्हीकल है उसको छोड़कर जो भी व्हीकल्स आएंगे, मीन्स जिसका 7.5 टन से ऊपर और 12 टन से नीचे जिसका ग्रॉस व्हीकल वेट होगा तो वो मीडियम गुड्स व्हीकल में आएगा। ओके, जो नेक्स्ट सब सेक्शन है 22 मैक्सी कैब। मैक्सी कैब में जो motor vehicle इस तरह से कंस्ट्रक्ट या अडेप्टेड हो जो कि 6 पैसेंजर से ज़्यादा कैरी कर सके और 12 पैसेंजर से ज़्यादा नहीं कैरी कर सके, इस तरह के जो व्हीकल्स होते हैं उसको मैक्सी कैब कहते हैं। ओके, नेक्स्ट जो है हमें ओमनी बस, हमने यहाँ पे ही डिस्कस कर लिया दोनों को, 22 और ये जो 29 है मैंने यहीं पे डिस्कस कर लिया क्योंकि सारे एक ही तरह के जो कैब के बारे में, व्हीकल्स के बारे में बात कही गई थी तो यहाँ पे मैंने डिस्कस किया। नेक्स्ट जो है 29 ओमनी बस, हमने यहाँ पे व्हीकल के बारे में था तो मैंने यहीं पे ओमनी बस को भी डिस्कस कर लिया। ओमनी बस में क्या होता है, जो कंस्ट्रक्ट या अडेप्टेड होता है not to carry more than 6 person, means 6 से ज़्यादा पैसेंजर्स को ढोने की कैपेसिटी जिसमें होता है वो ओमनी बस कहलाता है। लेकिन उसमें ड्राइवर को काउंट नहीं किया गया। इस जो मैक्सी कैब भी पढ़ रहे हैं तो उसमें 12 पैसेंजर, जो नॉट मोर देन 12 पैसेंजर, उसमें ड्राइवर को काउंट नहीं किया गया, एक्सक्लूडिंग द ड्राइवर. ओके, उसी तरह से ओमनी बस में 6 से ज़्यादा पैसेंजर अगर ढोए जाते हैं और ड्राइवर को छोड़कर तो वो ओमनी बस कहलाएंगे। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है मोटर कार। एक चीज़ इसमें है कि कुछ चीज़ आप उस कंफ्यूज हो सकते हैं कि ओमनी बस और मैक्सी कैब में फिर क्या अंतर है। अगर कोई इसमें 7 लोग को ट्रैवल कर रहा है तो उसको ओमनी बस कहेंगे या मैक्सी कैब कहेंगे। तो ये इस तरह से, इस तरह से जो एक्ट है उसमें डिफाइन किया गया है, तो इसमें कंफ्यूजन है, ये इस तरह से ही डिफाइन किया गया है। ओके, तो आपको इस तरह से ऑप्शन नहीं दिया रहेगा जिससे आपको कंफ्यूजन हो। ऐसे अगर मैक्सी कैब भी वो कहा जाएगा और ओमनी बस भी कहा जाएगा। ओके, अगर इस तरह से कुछ आते हैं। जो सबसेक्शन है motor car, motor car means vehicle other than a transport vehicle, omnibus, road roller, tractor, motorcycle और Invalid carriage. जो भी ट्रांसपोर्ट व्हीकल है, ओमनी बस है, जो इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा ओमनी बस के बारे में, ओके, जिसमें छः पैसेंजर से अधिक होते हैं, रोड रोलर जानते हैं, ट्रैक्टर, मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल अभी हम लोग पढ़ेंगे, या Invalid carriage, Invalid carriage जो हम लोगों ने पढ़ा था, जो फिजिकल डिसेबल लोग के लिए होता है व्हीकल, वो सबको छोड़कर जो मोट कार व्हीकल्स होते हैं वो मोटर कार्स कहलाते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल क्या होता है? वो टू व्हील्स, दो चक्के, दो पहिए चक्के के जो गाड़ी होते हैं उसको मोटरसाइकिल कहते हैं। अगर उसमें कोई डिटेचेबल साइड कार है या एक्स्ट्रा व्हील कोई लगे हुए तो भी उसको मोटरसाइकिल ही कहेंगे। जैसे हम लोगों ने पढ़ा था जब हम लोगों ने Invalid carriage को डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे Invalid carriage में क्या है कि एक्स्ट्रा व्हील्स लगे हैं, तो इसको ये ऐसा नहीं कि हम इसको चार चक्का कहेंगे, क्योंकि एक व्हील यहाँ एक्स्ट्रा है और एक व्हील उधर वो साइड से है, तो इसे चार चक्का नहीं कहेंगे, ये दो ही चक्का है। ओके, तो ये जो है मोटरसाइकिल के, मोटरसाइकिल में आएंगे। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है परमिट। परमिट जो है, परमिट के बारे में कि स्टेट ट्रांसपोर्ट या रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है जो ऑथराइज करता है किसी motor vehicle को एज ए ट्रांसपोर्ट व्हीकल, तो उसे परमिट जारी करता है। ये सब हम लोग आगे जो पढ़ेंगे चैप्टर्स तो वहाँ पे डिस्कस करेंगे। प्रिस्क्राइब्ड का मीन्स कि जो भी एक्ट इसमें जो 1988 में कहीं पे प्रिस्क्राइब्ड लिखा हुआ, तो जो भी प्रिस्क्राइब्ड रूल है, निर्धारित रूल्स है, उसके अनुसार ये बातें यहाँ पे कही गई है। नेक्स्ट जो हमारा है 34 public place. Public place means a road, जो भी रोड है, स्ट्रीट है, वे है जिसमें आपको राइट है, एक्सेस मीन्स आपको चलने का अधिकार है, वहाँ पे थ्रू फेयर कोई भी मार्ग में आप चल सकते हैं, फुल्ली तरीके से आप चलते हैं। इस तरह के जो भी प्लेसेस हैं वो पब्लिक प्लेसेस हैं, जहाँ पे स्टेज कैरेज आपको पैसेंजर्स को पिकअप करता है या उतारता है, चढ़ाता है, इस तरह के जो प्लेस होते हैं उसे पब्लिक प्लेस कहते हैं। ओके, स्टेज कैरेज के बारे में समझते हैं। स्टेज कैरेज क्या होता है, इसमें जो पैसेंजर्स होते हैं मोर देन 6 पैसेंजर्स को इसमें चढ़ाया जाता है, चढ़ सकते हैं इसमें। और इसमें जो पैसेंजर्स होते हैं वो सारे इंडिविजुअल पैसेंजर्स होते हैं, अलग-अलग पैसेंजर्स होते हैं और वो अपने जर्नी का पैसा अलग-अलग देते हैं। ओके, आपने ओमनी बस पढ़ा था, उसमें भी मोर देन 6 पैसेंजर्स था। ओके, ठीक है, देखिए यहाँ पे मोर देन 6 पैसेंजर्स था, लेकिन इसमें पैसेंजर, इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है कि जो स्टेज कैरेज होते हैं उसमें जो पैसेंजर्स होते हैं वो इंडिविजुअल्स लोग होते हैं, वो अलग-अलग लोग होते हैं और अलग-अलग अपने जर्नी सेपरेट फेयर देते हैं। ओके, ये डिफरेंस होता है, आपको ये समझना होगा। नेक्स्ट है जो हमारा प्राइवेट सर्विस व्हीकल। तो ऐसा व्हीकल जो प्राइवेट यूज के लिए किया जाता है, जैसे कोई कंपनी है उसमें अपने ही एम्प्लॉय को कैरी करने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज करते हैं, या खुद जो ओनर है वो अपने यूज करता है, तो इस तरह के जो व्हीकल होते हैं वो प्राइवेट सर्विस व्हीकल कहलाते हैं। Okay, public service vehicle, any motor vehicle use for adapted to use for carriage of passenger for hire और रिवार्ड। ओके, जो पब्लिक के लिए यूज किया जाता है, जैसे मैक्सी कैब हुआ, मोटर कैब हुआ, या Contract carriage जैसे आप रिजर्व करते हैं, या स्टेज कैरेज हुआ, ये सब पब्लिक सर्विस व्हीकल हुआ। ओके, आपसे पूछ देगा कि स्टेज कैरेज प्राइवेट व्हीकल है या पब्लिक सर्विस व्हीकल है, तो आपको बताना होगा ये पब्लिक सर्विस व्हीकल है, क्योंकि इसमें सेपरेट लोग, दूसरे दूसरे लोग रहते हैं, कौन, कौन आपके सीट पे बैठेंगे, कौन आपके बगल में बैठ सकते हैं, कोई भी बैठ सकते हैं, और वो अपना सेपरेट पैसा देंगे, अपना फेयर देंगे, तो ये चीज़ें है। जो नेक्स्ट है स्टेट गवर्नमेंट, तो ये जब आर्टिकल 239 है कॉन्स्टिट्यूशन में, वो मेंशन है वहाँ पे कि कितने राज्य हैं, जो भी राज्य हैं वो राज्य के बारे में बात की गई, उसके गवर्नमेंट के बारे में, जो इन यूनियन टेरिटरी है, ये सब भी बात कही गई है, तो ये तो आप जानते हैं। आगे जो है नेक्स्ट है हमारा स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग। हम लोग जब चैप्टर्स आगे जब नेक्स्ट चैप्टर्स पढ़ते जाएंगे तो आगे आएगा state under state transport undertaking, तो वहाँ पे हम लोग ये पढ़ेंगे। तो वो कौन होते हैं, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट जो प्रोवाइड करता है रोड ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, वो सब आते हैं स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग में। या रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन जो इस्टेब्लिश हुए हैं एक्ट 1950 के अनुसार, तो उसमें भी जो भी इस्टेब्लिशमेंट है, जो भी कंपनियां आती है, वो सब भी स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग में आते हैं।
नेक्स्ट जो हमारा है 43 टूरिस्ट व्हीकल। टूरिस्ट व्हीकल में क्या होता है कि जो Contract carriage होते हैं वो एडेप्टेड होते हैं, इक्विप्ड होते हैं, maintained in accordance with such specification as prescribed. Means जो हम लोग आगे पढ़ेंगे टूरिस्ट व्हीकल के बारे में, जी, जो भी रूल्स रेगुलेशन, जो भी स्पेसिफिकेशन है वो मेंटेन करना होता है टूरिस्ट व्हीकल में। ओके,
नेक्स्ट जो हमारा है 46 ट्रेलर। इसमें जो any vehicles other than a semi trailer and a side car drawn और intended to by drawn by a motor vehicle. Means कोई motor vehicle में अगर कोई सेमी ट्रेलर लगा हुआ या कोई साइड कार है, ये सब को छोड़कर जो भी ट्रेलर जो भी लगे रहते हैं उसको ट्रेलर कहते हैं। जो सेमी ट्रेलर हम लोगों ने शुरू में ही पढ़ा था कि जिसमें फ्रंट एक्सल नहीं होता है तो वो सेमी ट्रेलर कहलाता है। तो ट्रेलर में क्या होगा, जो दोनों, मतलब आ सेम फ्रंट एक्सल भी होगा, बैक एक्सल भी होगा, तो ये ट्रेलर होगा। नेक्स्ट जो हमारा है 47 ट्रांसपोर्ट व्हीकल। ट्रांसपोर्ट व्हीकल क्या होता है? पब्लिक सर्विस व्हीकल या गुड्स कैरेज या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशनल बस जो होते हैं या प्राइवेट सर्विस व्हीकल, ये सब ट्रांसपोर्ट व्हीकल में आते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है टू ए, इसको इंसर्ट किया गया है, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। E cart and e rickshaw, ये क्या होते हैं? जो स्पेशल पर्पस के लिए जो बैटरी से चलते हैं व्हीकल, जिसका आपको ध्यान में रखना है कि 4000 वाट से ज़्यादा इसका पावर एक्सीड नहीं करना चाहिए, और हैविंग थ्री व्हील्स, तीन व्हील्स के होते हैं और वो बैटरी से चलाए जाते हैं, जिसका पावर 4000 वाट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ओके, ये, ये पैसेंजर्स और गुड्स दोनों को ढो-, ढोने का काम आता है ई कार्ट और ई रिक्शा। तो आज हम लोगों ने सारे चैप-, जो chapter-1 थे उसके सारे सेक्शन को डिस्कस कर लिया है। इसमें मेनली दो ही सेक्शन थे, जो Section 2 थे डेफिनेशन, डेफिनेशन में जितने भी डेफिनेशन थे उसे डिस्कस कर लिया है, और आप लोग आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। ओके, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.